इस वक्त की जो बड़ी खबर है वो दिल्ली से है। दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में ही जितेंद्र गोगी की जब पेशी हो रही थी तभी तीन बदमाशों ने वहां पर गोलियां दागना शुरू कर दिया। रूम नंबर 207 में जब जज के सामने पेश किया गया जितेंद्र गोगी को, तभी तीन बदमाशों ने वकील के ड्रेस में अंदर घुसा और गोलियों की तड़तड़ाहट से उसे तीन गोली से छलनी कर दिया। जिसके बाद जो है जितेंद्र गोगी के लगे सुरक्षा में जो पुलिसकर्मी जवान थे उन्होंने भी जवाबी कार्रवाई में 25 से 30 राउंड गोलियां दागना शुरू कर दिया, जिसमें तीन जो बदमाश आए थे रोहिणी कोर्ट में उसे वहीं पर मार गिराया। यह तस्वीर देखिए कि किस तरीके से गोलियों की तड़तड़ाहट से रोहिणी कोर्ट जो है, रोहिणी कोर्ट में पूरी तरीके से आज गूंज उठा और उसके बाद से ही पूरी तरीके से कोर्ट में परिसर में हड़कंप मच गया। जी हाँ, मामला दिल्ली के रोहिणी कोर्ट का है, जो रूम नंबर 207 में, दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में रूम नंबर 207 में दिन दहाड़े गैंगवार तीन बदमाशों को मार गए। कोर्ट के सुनवाई के दौरान फायरिंग की घटना सामने आने के बाद राष्ट्रीय राजधानी में हड़कंप मच गया। पेशी के दौरान बदमाशों ने Gangster जितेंद्र कुमार गोगी पर गोलियां बरसाना शुरू कर दिया, जिसके बाद से ही पूरी तरीके से कोर्ट परिसर में हड़कंप मच गया। सुरक्षा में लगे जवानों ने भी गोलियां दागना शुरू कर दिया और बदमाशों को मौके पर ही मार गिराया। दो बदमाश वकील के ड्रेस में आए थे। खबरों के मुताबिक गोगी की सुरक्षा में लगे जवानों ने 25 से 30 गोलियां चलाई। जितेंद्र गोगी ने अस्पताल में ही दम तोड़ दिया। गोगी के गोगी को पिछले साल अप्रैल महीने में ही गिरफ्तार किया गया था। गोगी की गिरफ्तारी के लिए दिल्ली पुलिस ने 4 लाख रुपए इनाम रखे थे, तो वहीं हरियाणा पुलिस ने 2 लाख रुपए इनाम रखे थे। घटना के वक्त कोर्ट रूम में मौजूद वकील ललित कुमार ने कहा कि जब कोर्ट रूम में के बाहर बेल बॉन्ड भरने और वेरीफाई करने रहे थे, तभी इतने में ही गोलियां चलाने की आवाज़ आई। जैसे ही हमने आगे बढ़े तो बहुत सारी गोलियां चलने की आवाज़ सुनाई दी। इतने पत, इतने में पता चला कि Gangster गोगी को 3 गोलियां लगी है और वो जख्मी हो गया। गोली लगी और मरने के लोग वकील के ड्रेस में आए थे। जी हाँ, इस वक्त जो खबरें साफ तौर से निकल के आ रही है वो रोहिणी कोर्ट की है। जो तस्वीरें आपके सामने हैं, दो जो बदमाश थे वो वकील के ड्रेस में आए थे और जितेंद्र गोगी को मार वहीं पर गिराया, जिसके बाद जो है पुलिस लगे हुए सुरक्षा जवानों ने भी जवाबी कार्रवाई में 25 से 30 राउंड गोलियां चलाई है। जी हाँ, अब देखना यह होगा कि इस पर आगे क्या एक्शन कोर्ट लेती है या जो रोहिणी इलाके की प्रशासन है उस पर क्या कार्रवाई करती है। आगे पूरी छानबीन में लग चुकी है, पूरा कोर्ट परिसर जो है प्रशासन से घेरे में है और अब जो है सुरक्षा बढ़ा दी गई। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.